तो अब Amazon को भी कहीं न कहीं लगता है कि उसको इंडिया में कुछ नई पॉलसी लानी पड़ेगी, कुछ नया काम करना पड़ेगा जैसा मैं आपको बता दूँ अगर आप Amazon इंडिया पर सेल करते हो तो आपने देखा होगा पिछले कुछ समय से कहीं न कहीं Amazon इंडिया के जो सेलर हैं वो इस्ट्रेगल कर रहे हैं क्योंकि जो मिसो है, सौपसी है, फ्लिप कार्ट है, यहाँ पे जो इनकी 0% कमीशन पॉलसी है तो वहाँ पे क्या है, कहीं न कहीं Amazon को भी अब कमीशन के लिए सोचना पढ़ रहा है, इसलिए दोस्तों, Amazon ने सारे सेलर्स को एक गुड़नी उजदी है, और जो इनका 2% सेलिंग कमीशन मेगा ओफर था, उसको उन्होंने एक्स्टेंड कर दिया है, और अब कब तक ये चल पर एंड हो जाएगा, लेकिन आज जो नोटिफिकेशन आया है, उसमें ये तो लिखा है, कि हमने इसको एक्स्टेंड कर दिया है, बट ये कब तक चलेगा, कब तक बैलिड है, ये नहीं लिखा है, इसका मतलब कहीं न कहीं एक सिगनल है, आप समझ जाएए कि अब ये ज़्यादा competition करता है, और flip card अगर कोई नई policy लेके आता है, तो कहीं न कहीं Amazon भी उसी तरीके की policy अपने sales के लिए लेके आता है, चुकि flip card ओलेडी ये plan run कर रहा है, तो कहीं न कहीं Amazon को भी ये plan run करना पड़ेगा, और आगे चलके में भी आपको और अच्छे plan देखने को मि ले अपने commission में और हो सकता है, Amazon flip card अपने commission को completely revise कर ले, क्योंकि अभी ये जो 2% का plan चल रहा है, इसमें बहुत सारी terms and condition mention की गई है, अगर आप वहाँ पे fulfill कर रहे हैं, तभी आपको 2% commission पे रखा जाएगा, otherwise जितना commission करता है, आपको उतना commission देना पड़ेगा, तो इस वीड की information मिलती रहती है, thank you so much.